क्रियाकलाप दो। दो अलग अलग परख नलियों में क्रमशः 10-10 ml आसूद जल एवं कठोर जल लीजिए। दोनों में साबुन के घोल की कुछ बूंदें मिलाइए। दोनों परख नलियों को एक ही समय तक हिलाकर उनमें बनने वाली झाग पर ध्यान दीजिए। किस परख नली में अधिक झाग बनती है? किस परख नली में सफ़ेद दही जैसा फटा अवक्षेप प्राप्त होता है? इस क्रियाकलाप से क्या निष्कर्ष निकलता है? शिक्षकों के लिए निर्देश। यदि कठोर जल उपलब्ध न हो तो साधारण जल के 100 ml में 0.5 ग्राम मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या क्लोराइड या सल्फेट को घोलकर कठोर जल तैयार कीजिए। जल की कठोरता का अध्ययन हम इसी अध्याय में कर चुके हैं। कठोर जल से वस्तुओं की सफ़ाई के लिए हम एक अन्य प्रकार के यौगिक अर्थात अपमार्जक का उपयोग कर सकते हैं। अपमार्जक सामान्यतः लंबी कार्बन श्रृंखला वाले सल्फोनिल अम्लों के लवण होते हैं। इन यौगिकों का आवेशित सिरा कठोर जल में उपस्थित कैल्शियम और मैग्नीशियम आयनों के साथ अघुलनशील पदार्थ नहीं बनाता है। इस प्रकार वह कठोर जल में भी प्रभावी बने रहते हैं। सामान्यतः अपमार्जकों का उपयोग शैम्पू एवं कपड़े धोने के उत्पाद बनाने में होता है।
बच्चों, इस क्रियाकलाप के द्वारा हम ये जानेंगे कि कठोर जल का सफ़ाई की प्रक्रिया में क्या प्रभाव पड़ता है। तो इसके लिए मैंने एक क्वथन नली में मृदु जल लिया है और दूसरी क्वथन नली में कठोर जल लिया है। अब मैं दोनों परख नलियों में साबुन की बराबर मात्रा डालती हूँ। इसी तरह से अब मैं कठोर जल में भी साबुन की उतनी मात्रा डालती हूँ। चलिए, अब ये दोनों परख नलियों को मैं समान समय तक हिलाती हूँ। देखिए बच्चों, जिस परख नली में मृदु जल था उसमें आपको बहुत सारा झाग दिखाई दे रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि यदि जल मृदु हो तो बहुत झाग बनता है और उसमें सफ़ाई की प्रक्रिया भी अच्छी तरह से होती है।
दूसरी ओर जिस परख नली में कठोर जल था उसमें झाग नहीं बना। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए बच्चों क्योंकि साबुन कठोर जल में उपस्थित कैल्शियम और मैग्नीशियम आयनों से क्रिया करके अविलेय लवण बना लेता है और जब तक कठोर जल से ये सारे लवण अवक्षेपित होकर बाहर नहीं हो जाते तब तक झाग नहीं बनता और इस प्रक्रिया में हमारा बहुत सारा साबुन बेकार हो जाता है।